Welcome to Intelligentsia Institute. आप लोग Intelligentsia Institute के चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। मलेशिया मलेशिया के प्रधानमंत्री कौन बने? मलेशिया के नए प्रधानमंत्री जो बने हैं उनका नाम है Dato Seri Anwar Ibrahim. Dato Seri Anwar Ibrahim जो है मलेशिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं। युद्ध अभ्यास नसीम अल बहर 2022, इसका कौन सा संस्करण है? तेरहवां संस्करण है। किसके बीच हुआ? भारत और भारत भारत और ओमान के बीच में हुआ। नौसेना अभ्यास है ये। और कहाँ हुआ ये? ओमान के तट पर आयोजित किया गया। कहाँ आयोजित किया गया? ओमान के तट पर। तो ये क्वेश्चन अब नया करंट अफेयर्स के ट्रेंड जो है धीरे धीरे बदल रहे हैं। तो ये पूछा जाता है कि अब युद्ध अभ्यास किसके, किस देश के बीच में हुआ, ये नहीं पूछा जाता है। अब ट्रेंड थोड़ा बदल के ये पूछा जाता है किस तट पर हुआ, कौन सा संस्करण है। तो लगभग में तीन चार टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं। और फिर इसमें जो अगला है भारतीय नौसेना, भारतीय नौसेना के पोत त्रिकंद, सुमित्रा और समुद्री गश्ती विमान डोर्नियर शामिल किया गया। अब ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाने लगा है, जैसे यूपीपीसीएस 2021 में जो है एक क्वेश्चन ऐसा ही था कि कोई युद्धाभ्यास था और उस युद्धाभ्यास में जो है एक पोत शामिल हुआ था, तो उसका सीधा नाम पूछा गया था। तो इसमें भी इसीलिए पोत के नाम भी याद रखना जरूरी है, त्रिकंद, सुमित्रा और Dornier. Next, UNESCO Bharat Africa hackathon 2022 के समापन, समापन की हम बात कर रहे हैं, सत्र को किसने संबोधित किया? तो ये तो उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़। तो यूनेस्को भारत अफ्रीका हैकाथॉन 2022 के समापन सत्र को किसने संबोधित किया? तो ये जो है उपराष्ट्रपति हैं। और ये हुआ कहाँ? नोएडा में। पिछले लेक्चर में जो है करंट अफेयर्स के क्लासेज में यूनेस्को भारत हैकाथॉन पे हम डिस्कस कर चुके हैं एक बार। और ये गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय जो है ग्रेटर नोएडा में, वहीं इसका आयोजन किया गया। अब नेक्स्ट बात करते हैं इंटरनेशनल इलेक्ट्रो टेक्निकल कमीशन। तो भारत जो है इसका उपाध्यक्ष चुना गया है और ये इसकी बैठक जो है सैन सैन फ्रांसिस्को जो अमेरिका में पड़ता है वहीं पे बैठक हुआ और वहाँ पे ये निर्णय लिया गया कि भारत को जो है आईफी जो इंटरनेशनल इलेक्ट्रो टेक्निकल कमीशन है इसका उपाध्यक्ष भारत को चुना गया।
और ये चुना गया है भारत जो है 2023 से 2025 के लिए। 2023 से 2025 के लिए भारत जो है उपाध्यक्ष चुना गया इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन के लिए। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है, इसकी बैठक कहाँ हुआ? सैन फ्रांसिस्को में हुआ, ऐसे भी आ सकते हैं। और उपाध्यक्ष भारत किस वर्ष के लिए चुना गया? 2023 और से 2025 के लिए चुना गया। और इसी के साथ ही भारत जो है स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट बोर्ड का अध्यक्ष भी चुना गया। स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट बोर्ड, इसका काम होता है कि इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक और संबंधित प्रौद्योगिकी के लिए अंतर्राष्ट्रीय मानक तैयार करना, ये इसका मेन काम होता है। इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन के उपाध्यक्ष पद के लिए भारत ने किसे चुना? तुरंत भारत ने इसका उपाध्यक्ष पद के लिए भी चुने और ये चुने हैं जो इसका पद ग्रहण किए विमल महेंद्रू हैं। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार ये किसे मिला? ये दिया जाता है संगीत नाटक अकादमी के द्वारा और ये दिया जाता है चालीस वर्ष से कम आयु के कलाकारों को पच्चीस हजार रुपये। वर्ष 2019, 2020, 2021 के लिए 102 भारतीय कलाकारों को ये पुरस्कार दिया जाएगा। तो ये आ सकता है किसके द्वारा दिया जाता है? संगीत नाटक अकादमी के द्वारा। और कितने लोगों को दिया गया? 102। ये मेन आ सकता है, फैक्चुअल क्वेश्चन एकदम आ सकते हैं ऐसे ही। भारत की पहली यात्री ड्रोन को किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है वरुण। इसमें हम कुछ नवंबर माह, इसमें जो है पिछले जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर के मिसलेनियस भी हैं जो इम्पोर्टेंट हैं, एग्जाम में संभवतः पूछे जाने के हंड्रेड परसेंट चांस हैं। तो उस क्वेश्चन को हम डिस्कस किए हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और एग्जाम में ये आते हैं क्वेश्चन, इस टाइप के ही क्वेश्चन आते हैं। और इसका अनावरण किसने किया? प्रधानमंत्री मोदी ने किया। दुनिया की पहली नाक से दी जाने वाली कोरोना रोधी किस स्वदेशी नेजल वैक्सीन के आपातकाल प्रयोग की अनुमति दी गई? तो ये है इनकोवैक। बिहार के किस मखाने को जीआई टैग प्रदान किया गया? तो ये है मिथिला मखाना। कौन सा मखाना है? मिथिला मखाना। bpsc exam के लिए, बिहार पीसीएस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अदर स्टेट में भी ये आ सकता है कि मिथिला मखाना जो है ये जीआई टैग प्रदान किया गया है, ये किस राज्य से संबंधित है? तो ये बिहार से है। एक सौ चारवीं जयंती के अवसर पर गूगल पर किसके नाम का विशेष डूडल बनाया गया? तो ये अन्ना मणि हैं। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी देख लेते हैं। और ये कौन है? भारतीय प्रसिद्ध भौतिकी, भौतिक एवं मौसम विज्ञानी है। भारत का पहला, पहला हर घर जल प्रमाणित राज्य किसे घोषित किया? ये गोवा को। गोवा, गोवा को ये।
American Academy of neurology neurology का फेलो किस भारतीय डॉक्टर को चुना गया? तो ये चुने गए हैं डॉक्टर सुंदर चार्या को, डॉक्टर सुंदर चार्या। ग्रामीण आजीविका पार्क स्थापित करने वाला पहला राज्य कौन सा है? किसने घोषणा किया? तो छत्तीसगढ़ ने घोषणा किया है कि हम ग्रामीण आजीविका पार्क की स्थापना करेंगे। यूनेस्को द्वारा किस राज्य में स्थित खगोलीय वेधशाला को संकटपूर्ण महत्वपूर्ण संकटग्रस्त विरासत वेधशालाओं की सूची में शामिल किया गया है? तो किस राज्य में स्थित है ये? तो ये है बिहार। नेक्स्ट, अब हम कुछ महत्वपूर्ण योजना और परियोजना है उसके बारे में देख लेते हैं। वन नेशन वन फर्टिलाइजर योजना, इसको लॉन्च किया गया गांधी जयंती के दिन 2 अक्टूबर 2022 से लागू किया गया। और इसका उर्वरक सब्सिडी योजना का नाम बदलकर जो है प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना रख दिया गया है। और देश में एक ही ब्रांड नाम, और ये इसका नाम ब्रांड का नाम जो है भारत के तहत सभी प्रकार के उर्वरक बेचे जाएंगे। जैसे यूरिया हो गया, डीएपी हो गया, फास्ट एनपीकेएस हो गया, तो इसका अब नाम रहेगा Bharat urea, Bharat DAP, Bharat MOP, Bharat NPKS, इस तरीके से इसका नाम रहेगा। मतलब इसको एक ब्रांड दे दिया गया, उस ब्रांड पे जो है भारत नाम रहेगा, ठीक है, भारत नाम रहेगा, इस नाम से बेचे जाएंगे। अब एक योजना है PM Shri, prime minister school for rising India, तो इसको लॉन्च किया गया शिक्षक दिवस के दिन जो 5 सितंबर 2022 को मनाया जाता है। और ये किसके द्वारा? प्रधानमंत्री के द्वारा। और इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य ये है कि देश के जो 14,500 स्कूल हैं उसका विकास और उन्नयन कैसे किया जाएगा, उसका उन्नयन किया जाएगा, तो इस बेस पे है। अब देखिए चर्चा में है प्रधानमंत्री जन धन योजना। तो प्रधानमंत्री जन धन योजना जो है ये 22 अगस्त 2014 को लॉन्च किया गया था, लेकिन 22 अगस्त दो हज़ार वो अट्ठाईस सॉरी अट्ठाईस अगस्त है, ये 28 अगस्त 2014 को शुरू किया गया था और 28 अगस्त 2022 को 8 वर्ष पूरे किए हैं, इसीलिए ये न्यूज में है। अब कुछ हम ऑपरेशन और अभ्यास के बारे में देख लेते हैं। तो युद्ध अभ्यास 2022 ये किसके बीच हो, ये कौन सा संस्करण है? 18वां है। ये कहाँ हुआ? औली उत्तराखंड में हुआ। किसके बीच होता है? भारत और अमेरिका के बीच।
अल नजा अल नजा देखते हैं, ये कौन सा संस्करण है? चौथा संस्करण है। कहाँ हुआ? Mahajan field firing range, Rajasthan. और किसके बीच होता है? भारत और ओमान के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास है। अब देखिए क्वेश्चन इसमें भी ट्रेंड बदल रहे हैं पूछने का। अल नजा फोर्थ जो है तो इसमें सबसे पहले कौन सा संस्करण है, कहाँ हुआ, अब ये पूछ रहे हैं सबसे चीज ये युद्धाभ्यास हुआ कहाँ, ये है। किसके बीच हुआ? भारत और ओमान के बीच। कौन सा अभ्यास है? संयुक्त सैन्य अभ्यास है। अब कुछ महत्वपूर्ण दिवस देख लेते हैं। विश्व जल दिवस होगा यहाँ पे, विश्व जल दिवस, विश्व जल, आप लोग जल लिख लीजिए, विश्व जल दिवस 2022। तो ये 23 अगस्त से 1 सितंबर के बीच मनाया गया। और विषय क्या था? Seeing seeing the unseen, seeing the unseen the value of water, ये इसका थीम है। Seeing the unseen the value of water. Question आ सकता है इस तरीके से भी कि हाल ही में अभी विश्व जल सप्ताह दिवस 23 अगस्त से 1 सितंबर के बीच मनाया गया, इसका विषय क्या है, इसका थीम क्या है। तो तुरंत देखते ही आप लोग देखेंगे जैसे seeing the unseen the value of water, ये ऑप्शन में देखिएगा, यही सही है। ओके, आगे पहला अंतर्राष्ट्रीय चंद्रमा दिवस, तो ये कब मनाया गया? पहला है, इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि कोई चीज़ पहली बार होता है एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आने के चांसेज उनके रहते हैं। तो पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये कब मनाया गया? 20 जुलाई 2022 को मनाया गया, 20 जुलाई 2022 को मनाया गया। विश्व नारियल दिवस कब मनाया जाता है? 2 सितंबर को। विश्व नारियल दिवस जो होता है 2 सितंबर को मनाया जाता है। और इसका विषय जो है सुखी।